गांधी स्मृति एवं दर्शन समिति की पत्रिका अंतिम जन प्रकाशित क्या हुई, Congress ने हंगामा करना शुरू कर दिया। जानते हैं क्यों? क्योंकि इस पत्रिका का जो इस बार का अंक है वो वीर सावरकर को समर्पित किया गया है और इसके बाद Congress ने वीर सावरकर का अपमान करना शुरू कर दिया। लेकिन क्या Congress ये भूल गई कि Mahatma Gandhi किस प्रकार से वीर सावरकर को भाई कहकर संबोधित करते थे, उनका सम्मान करते थे। यही नहीं, गांधी परिवार की ही दिग्गज नेता और पूर्व प्रधानमंत्री Indira Gandhi किस प्रकार से वीर सावरकर का सम्मान करती थी, उन्हें एक महान स्वतंत्रता सेनानी मानती थी। आज इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि आखिर Sonia Gandhi की Congress को क्या हुआ कि अचानक से वो वीर सावरकर के खिलाफ नफरत का माहौल बनाने लगी। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। Mahatma Gandhi के विचारों के प्रचार प्रसार के लिए भारत सरकार ने गांधी स्मृति एवं दर्शन समिति का गठन किया है और ये जो समिति है ये Mahatma Gandhi के विचारों का प्रचार प्रसार ही करती है। और ये जो समिति काम करती है ना, वो केंद्र सरकार के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत इसका कामकाज होता है। और ये जो समिति है इसमें Mahatma Gandhi से जुड़ी करीब 60,000 पुस्तकें हैं और गांधी जी के 6,000 के करीब असली फोटो हैं। तो जो मैं बताना चाह रहा हूं कि गांधी स्मृति एवं दर्शन समिति Mahatma Gandhi को लेकर काम करती है। और यही नहीं, Mahatma Gandhi से जुड़े जितने भी अन्य स्वतंत्रता सेनानी हैं या उस समय के कार्यकाल में जो चीजें घटित हुई हैं उसको लेकर के भी जागरूकता फैलाने का काम करती है। इस बार गांधी स्मृति एवं दर्शन समिति की जो एक पत्रिका है अंतिम जन, उसने चूंकि 75वां साल चल रहा आजादी का, यह अमृतकाल है, तो वीर सावरकर को समर्पित किया गया है। और जैसे ही ये पत्रिका सामने आई, Congress ने बवाल मचाना शुरू कर दिया। अब कांग्रेसी कितना वीर सावरकर के बारे में जानते हैं आज के समय में, यह सवाल उठना लाजमी है। और Congress की ही बात नहीं है, Congress का जो आला कमान है वो जिस तरीके से वीर सावरकर को अपमानित करता है उसकी भी चर्चा करना आज बहुत जरूरी है। अब मैं साथियों आपको एक एक कर कुछ चीजें दिखाता हूं। आप देखिए कि Congress इकोसिस्टम इस समय क्या मानता है। Congress इकोसिस्टम यह मानता है कि सावरकर और गांधी दो ध्रुव थे, मतलब दोनों दो तरीके की चीज हो सकती है। ऐसे में Mahatma Gandhi की पत्रिका, जो सब पत्रिका Mahatma Gandhi को समर्पित है, उस पर वीर सावरकर कैसे प्रकाशित होते हैं। और इसको लेकर के जो Congress का अखबार है नवजीवन, देखिए उसने क्या लिखा है, उसका हेडर है गांधी समिति की पत्रिका के सावरकर विशेषांक पर विवाद, बापू की हत्या के आरोपी की कवर पर तस्वीर एक विडंबना। अब आप समझिए कि ये क्या लिखा गया है।
कि सावरकर को बापू की हत्या का आरोपी बताया गया है। अब यहां पर एक बात समझना बहुत जरूरी है कि Congress की अपनी ही दुनिया है, उसको Supreme Court से कोई लेना देना नहीं, उसको बाकी अदालतों से भी कोई लेना देना नहीं। अगर उसने एक बात कह दिया तो बस वही कानून बन गया, उसको संविधान से भी कोई लेना देना नहीं है। अब मैं आपको यह भी आगे बताऊंगा कि सावरकर को हत्या का आरोपी कहना भी एक गुनाह है, लेकिन मैं अभी आपको यह बताना चाहता हूं कि कैसे जो इस समय Sonia Gandhi की Congress है वो किस प्रकार से नफरत का माहौल बना रही है। आप देखिए, मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाता हूं। 2003 में संसद के केंद्रीय कक्ष में सावरकर के चित्र का राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम अनावरण कर रहे थे और जानते हैं इस कार्यक्रम में Sonia Gandhi ने बाइकॉट कर दिया। Sonia Gandhi पहुंची ही नहीं। मतलब Veer Savarkar की जो चित्र है उसका अनावरण हो रहा था। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब संसद में यह लगाने का फैसला किया जा रहा था, उस मीटिंग में Congress के शिवराज पाटिल, प्रणब मुखर्जी, सोमनाथ चटर्जी, मतलब बाकी नेता भी मौजूद थे और सबने एक मत से यह फैसला लिया था कि संसद भवन में Veer Savarkar का जो की तस्वीर होनी चाहिए। लेकिन इसके बाद जब यह फैसला ले लिया गया दोस्तों, तो Sonia Gandhi की कुछ इतिहासकारों से मुलाकात हुई। ये लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम के इतिहासकार थे और उन्होंने मतलब जो बात कही उस समय Sonia Gandhi का, वो तो वही जानते होंगे, Sonia Gandhi का अचानक से रुख ही बदल गया और जब तस्वीर का अनावरण किया गया तो Sonia Gandhi नहीं पहुंची। जबकि Congress की Sonia Gandhi हो या फिर पूरा का पूरा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम, उन्हें बहुत अच्छी तरह से पता है कि Veer Savarkar को भले ही Mahatma Gandhi की हत्या के आरोप में फंसाया गया हो, लेकिन अदालत ने उन्हें पूरी तरह से बरी कर दिया। और जब अदालत ने बरी किया था ना, तो नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, वो उसके खिलाफ उन्होंने अपील भी दायर नहीं की, क्योंकि वो जानते थे कि ये तो है ही नहीं हत्या के आरोपी। लेकिन लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम इस पर ध्यान नहीं देता है, वो छुपा जाता है और पूरा एक अलग ही नैरेटिव गढ़ने की कोशिश करता, आप देख सकते हैं। लेकिन साथियों, Congress को यह पता होना चाहिए कि Mahatma Gandhi हो या Veer Savarkar, ये दोनों भले ही अलग अलग धुरी के थे, लेकिन दोनों का मकसद एक ही था। दोनों ही आजादी के लिए लड़ रहे थे। दोनों के विचार अलग हो सकते हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे का सम्मान करते थे। और ये मैं आपको रिपोर्ट से ही दिखा रहा हूं। और Veer Savarkar की जब बात कह रहा हूं ना, तो ये भी समझ लीजिए, हिंदुत्व को लेकर बात होती है ना, तो उनके लिए हिंदू कौन था? Veer Savarkar के लिए हिंदू वो था जो इस भारत भूमि में रहता था, जो ये मानता था कि हमारी मातृभूमि यही है, वो चाहे किसी भी धर्म का हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, किसी भी धर्म का हो।
उसके लिए जरूरी था कि वो भारत भूमि को अपना माने और ये माने कि मैं इसी धरती में जो वंशज रहे ना, उन्हीं वंशजों का हिस्सा हूं। तो ये विचारधारा थी Veer Savarkar की। लेकिन आज की Congress को क्या हुआ ये समझ में नहीं आता है। Sonia Gandhi इस समय भाजपा के खिलाफ जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ने सुझाव दिया है ना, उसी को आगे बढ़ा रही हैं। वो यहां तक भूल गई कि आप रिपोर्ट देखिए कि Indira Gandhi, जो गांधी परिवार की ही दिग्गज नेता हैं और पूर्व प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने जो सावरकर को लेकर के सारी चीजें जानती थी, क्योंकि वो उस समय भी सिस्टम का हिस्सा थी, बहुत एक्टिव थी Indira Gandhi. उन्होंने न केवल उन पर एक डाक टिकट जारी किया, खुद Indira Gandhi ने जारी किया है, बल्कि एक पत्र उन्हें लिखा और उसमें उन्हें महान स्वतंत्रता सेनानी बताया। और यही नहीं, Indira Gandhi ने सावरकर के स्मारक के लिए फिल्म्स डिवीजन को अपनी तरफ से 11,000 रुपये दिए थे और ये बताया कि सावरकर पर फिल्म बनाइए, एक डॉक्यूमेंट्री बनाइए, ताकि पूरी दुनिया को पता चले कि ये किस प्रकार के महान स्वतंत्रता सेनानी थे। Indira Gandhi ने आदेश दिया था, लेकिन Congress तो भूल गई। Congress को तो पता नहीं क्या हो गया, यही समझना एक किसी के भी समझ से परे है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि वो नफरत का माहौल बनाने लगी है। Sonia Gandhi ने Indira Gandhi की बातों को तो नजरअंदाज किया है, लेकिन साथ ही साथ Mahatma Gandhi की बातों को भी उन्होंने नकार दिया, जिसमें खुद Mahatma Gandhi सावरकर का सम्मान करते हैं। वो सावरकर को मतलब सम्मान के साथ भाई कहकर बुलाते हैं। और आप ये रिपोर्ट देखिए, उन्हें अपने जैसा लवर ऑफ ट्रूथ बताते रहे। ये Mahatma Gandhi खुद सावरकर को लेकर कहते रहे। अब आप देखिए, Mahatma Gandhi सम्मान करते हैं, इन्हीं के परिवार के दिग्गज नेता पूर्व प्रधानमंत्री Indira Gandhi सम्मान करती हैं, लेकिन अचानक से Sonia Gandhi तक आते आते पता नहीं पूरी की पूरी Congress बदल गई। अब ये डिकोड करना बहुत जरूरी है। और कई बार मतलब Sonia Gandhi और Rahul Gandhi को लोगों ने ये चेताने की कोशिश की कि आप जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम के बहाव में बह रहे हैं, अपनी विचारधारा को बदल रहे हैं, ये ठीक बात नहीं है। लेकिन इन लोगों ने कभी इस बात को नहीं माना। लेकिन आप याद रखिए दोस्तों, Veer Savarkar की कहानियां, अभी तो मैंने आपको गांधी परिवार की कहानी दिखाई, लेकिन Veer Savarkar की कहानियां आज देश के युवाओं के लिए प्रेरणा की तरह है।
अनगिनत कहानियां हैं पढ़ने की, लेकिन अब उसकी बात बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। लेकिन कुछ बातें आपको जानना बहुत जरूरी है और Congress के लिए भी जानना जरूरी है, जो इस समय अपने आला कमान की बात को सुनकर करके भ्रमित हो रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि ये जो 1857 की क्रांति है ना, आज जिसे देश स्वतंत्रता का पहला संग्राम मानता है, वो Veer Savarkar की ही then है। उन्होंने ही पुस्तक लिखकर इतिहास के प्रति हमारे नजरिए को बदला। ये समझना बहुत जरूरी है। और अब मैं आपको दिखाता हूं कि जिस काले पानी की सजा से बड़े बड़े दिग्गज घबरा जाते थे, डर लगने लगता था, दहशत में आ जाते थे। अंग्रेज Veer Savarkar से इतना घबराते थे कि उन्हें दो बार काले पानी की सजा सुनाई गई, आजीवन। अब यह समझना बहुत जरूरी। आज हम जो स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस में ये गीत गुनगुनाते हैं ना कि दे दी हमें आजादी बिना खड़ग बिना ढाल। अब ये अच्छा तो लग सकता है, लेकिन क्या आप उन क्रांतिकारियों के बलिदान को भुला सकते हैं? क्या चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, इन लोगों ने जो त्याग किया, क्या वो भुला देंगे? क्या सुभाष चंद्र बोस ने जो काम किया, जिस प्रकार से अंग्रेजों की चूलें हिला दी, क्या वो आप भूल जाएंगे? और ये जो पूरी लीक दिखा रहा हूं ना, ये पूरी की पूरी लीक Veer Savarkar से प्रेरित थी। ये समझना बहुत जरूरी है। जिसे आज Congress बदनाम करने की कोशिश कर रही है, वो Veer Savarkar क्या है, ये समझना जरूरी है। और जाते जाते दोस्तों, मैं आपको एक और आर्टिकल दिखाता हूं। ये आर्टिकल देखिए, इसमें बहुत डिटेल से जब मैं पढ़ रहा था, अब मैं इसे बहुत ज्यादा बताना नहीं चाहता हूं, लेकिन इसमें यह साफ लिखा है कि किस प्रकार से Veer Savarkar को Mahatma Gandhi की हत्या के आरोप में फंसाने की साजिश रची गई। और एक किताब का जिक्र है, the man who killed Gandhi, Manohar Malgaonkar की। इस किताब में यह लिखा गया है कि उस समय कानून मंत्री बाबा साहेब अंबेडकर, उन्होंने Veer Savarkar के वकील को बुलाया, मतलब चुपके से बुलाया और यह बताया कि आपके खिलाफ तो हर कोई पड़ा हुआ है, आप Veer Savarkar को फंसाने की साजिश रची जा रही है, आप कैसे बचाएंगे, सरकार के लोग आपके अगेंस्ट में हैं। ये इस किताब में जानकारी दी गई है। और खुद बाबा साहेब अंबेडकर, लाल किला में इसकी सुनवाई हुई थी। याद रखिए, आजाद भारत के इतिहास में एकमात्र ये मामला है जिसकी सुनवाई लाल किले में हुई थी। और इससे पहले आखिरी मुगल और सुभाष चंद्र बोस की सुनवाई हुई थी अंग्रेजों के काल में, लेकिन आजादी के बाद पहली बार लाल किले में Veer Savarkar के केस की सुनवाई हुई थी।
और खुद बाबा साहेब अंबेडकर इस सुनवाई को देखने के लिए गए थे, लेकिन इसके बाद भी अदालत ने पूरी तरह से वीर सावरकर को बरी कर दिया। कहीं कोई दोष उन पर नहीं लगा। लेकिन इसके बाद भी आज Congress का हाल देख लीजिए। साथियों, Mahatma Gandhi और वीर सावरकर के मार्ग अलग हो सकते हैं, विचारधारा भी अलग हो सकती है, लेकिन दोनों की मंजिल एक ही थी, सत्य की खोज। और यही वजह है कि दोनों एक दूसरे का सम्मान करते थे। आज सोनिया की Congress जिस प्रकार से अपने रास्ते से भटक करके पूर्व महान स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर का अपमान करने में लगी है, यह न सिर्फ भारत के लिए नुकसानदायक है बल्कि Congress के लिए भी आत्मघाती है और इसे बड़े ध्यान से समझने की जरूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।